हाई कॉचिस पीपल आउट देर, वेलकम टॉ माई चैनल भग्स भारती, मैं हूँ भगबती और मेरे इस चैनल पर हम करते हैं बातें होम, ब्यूटी और फैशन से जुड़ी हुई, यानि कि लाइफ स्टाइल से जुड़ी हुई और नेल आट सीरीज का ये वीडियो है मेरा, और इस वीडियो में आज हम create करने जा रहे हैं ये तीन डिजाइन्स और इस वीडियो को end तक ज़रूर देखेगा, क्योंकि end में as usual हरवार की तरह मेरे पास आपके लिए है healthy nails से जुड़ी हुई एक tip तो फिर चलिए शुरू करते हैं, पहले जो है नेल पर कोई एक dark color का paint apply करते हैं जिसे यहां पर मैंने dark maroon color apply किया और उसके side में इस तरह से light pink color जो है उसकी एक strip बना ली है और पर उसके बाद कोई भी चीज लेकर जिसके की tip rounded हो जैसे की bob hairpin जो होती है वो या मैंने यहां पर अपने hairpin का एक tip use किया है उस पर जो है silver या grey color का nail paint लेकर उससे जो है उनके जो जहां पर हो दोनों colors मिल रहे होते है ना उस joint पर dots apply किये हैं तो इस तरह से बन गया ये design उसकी भी जैसे पहले हमने strip बनाई थे सिक strip बनाई और उसके बगल में red color के bright red color के nail paint से इस तरह से strip बना ली है और फिर जो है जो red color का nail paint है उसे थोड़ा जो green strip थी ना उसके उपर उससे जो है कुछ lines सी कुछ streaks जैसी बना ली और इस तरह से एक और हुबसूरत सा design तयार हो और उसके बाद उस पर जो है यह purple color का या dark magenta color का shade लेकर उसके थोड़े से जो है dots बना लेते हैं ब्रश तरह ही बना सकते हैं कोई जरूरी है कि बहुत exact से बहुत rounded dots आए जले हम कोई rounded tip वाली चीज यहाँ पर use नहीं कर रहे है तो इस तरह से dots बन गे उसके बाद एक toothpick लेक और उस toothpick को white color के nail paint में dip करके उसके उनके बीच में जो है थोड़ा सा nail paint रखके और फिर उसको इस तरह से घुमा लेते हैं spiral way में इस तरह से और इस तरह से जो है बनाते रहते हैं और जब तक कि उसमें एक ऐसा look नहीं आ जाता जैसे कि na flower की petals होती है या जो magenta color है उसके देखने पर जो है लगेगा जैसे कोई जादू है कि मतलब उसके बाद वो petals वाला look आही जाता है उस पर और उसके बाद जो है हम green color का nail paint होता है उसमें इसको dip करते हैं इसी toothpick को dip कर लेते हैं या फिर हम किसी के पास कोई पतला brush है तो उसे use कर सकते हैं पर मैंने यहां पर toothpick की use कि उसे छोड़ी leaves बना लेते हैं randomly जो है जो सारे rose floss बने हमारे five rose floss बने ना इनके corners में जो है से छोड़ी leaves बना लेते हैं और इस तरह से तयार हो गया हमारा यह खुबसूरत सा design अब इसके उपर transparent paint की एक coat apply करते हैं और especially edges जो है जो टिप्स हैं उन्हें इससे seal करना बिलक बढ़ने लगता है ना वो ना हो और इस तरह से जो है जो है जो nail paint हमने apply किया है जो design बनाने में इतनी मेहनत लगाई है हमने वो design लंबे time तक चलेगा और साथ में उसे मिलेगी अच्छी shiny finish भी और अब बार यह tip की तो अगर आपकी nails में यह problem है ऐसे मेरी nails में बहुत problem थी प इसका मतलिब यह है कि all nutrients के साथ साथ हो सकता है अपकी body में जो है वो iron की deficiency हो iron की कमी हो तो उसे पूरा करने के लिए जिने जीज़ों में iron मिलता है ना वो चीज़े खाने चाहिए जैसे की leafy vegetables peanuts बगारा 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 साथ में milk products भी लेते रही है regularly अगर आपको यह वीडि बेल आइकन बना है उसे भी touch करी वीजे जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक और useful वीडियो के साथ till then take good care of yourself, carry the right attitude, be creative and stylish, bye bye